आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। uttar pradesh में दूसरे चरण के चुनाव संपन्न होने के बाद अब सियासी रण शुरू हो चुका है। इसी कड़ी में आज रायबरेली कई सियासी दिग्गज का जमावड़ा लगेगा। वहीं आज रायबरेली में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा और किसान नेता राकेश टिकैत नजर आएंगे। तो तीसरे चरण के रण में जान झोंकी जा रही है। सभी पार्टियों के दिग्गज आज तीसरे चरण के प्रचार में लगे हुए दिखेंगे। आपको बता दें कि रायबरेली में कई सियासी दिग्गजों का जमावड़ा लगेगा। आज रायबरेली में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव, उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा दोनों ही नजर आएंगे। यानी कि बीजेपी सपा जिस तरह से आपस में टक्कर दे रहे हैं, तो वहीं आज रायबरेली में भी आमने सामने नजर आएंगे। और इसी खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता ओम शंकर शुक्ला जुड़ चुके हैं रायबरेली से। संवाददाता ओम शंकर, जिस तरह से आज अखिलेश और उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा दोनों आमने सामने रहेंगे, रायबरेली में रहेंगे, जनता को लुभाने की कोशिश करेंगे, क्या लगता है किस ओर जनता की भीड़ ज्यादा रहेगी?
कहीं ना कहीं चौथे चरण के चुनाव की प्रक्रिया शुरू होते ही जो है नेताओं का जमावड़ा रायबरेली जनपद में लगने लगा है। आज साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच में अखिलेश यादव लालगंज में एक चुनावी जनसभा को भी संबोधित करेंगे। वहीं पर डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जो है हरचंदपुर और सदर विधानसभा की एक जनसभा को भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में संबोधित करते हुए नजर आएंगे।
जी, अखिलेश यादव आज रायबरेली आ रहे, कितने बजे पहुंचेंगे और कहां-कहां उनके कार्यक्रम निर्धारित है?
जी हाँ, ये साढ़े दस बजे इनके रायबरेली पहुंचने का कार्यक्रम है जो लालगंज के बैसवाड़ा डिग्री कॉलेज में होगा और वहां पर एक वो सरेली विधानसभा और हरचंदपुर विधानसभा की एक बड़ी जनसभा को संबोधित करेंगे।
जी, वहीं उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा भी आ रहे हैं रायबरेली, तो उनके कार्यक्रम कौन-कौन से और कहां-कहां पे निर्धारित है?
जी हाँ, हरचंदपुर में एक अखिलेश्वर मंदिर है, वहां पर ये हरचंदपुर विधानसभा में एक जनसभा करके जनता को संबोधित करेंगे। उसके बाद ये रायबरेली में जो है एक हॉल में जो है वहां पर सदर विधायक अदिति सिंह के समर्थन में एक भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के समर्थन में एक जनसभा को भी संबोधित करने का कार्यक्रम।
जी
और आपको ये भी बताते चले, आज संयुक्त किसान मोर्चा के राकेश टिकैत का भी आगमन रायबरेली हो रहा है, जो कहीं ना कहीं किसानों को मांगे पूरी न होने पर वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ में वो जो है लोगों से मतदान करने की अपील करेंगे।
जी जी, और जिस तरह से अखिलेश यादव आज आ रहे हैं, तो वो कौन-कौन से प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील कर सकते हैं?
जी हाँ, प्रत्याशी तो उनके सभी होंगे रायबरेली जनपद में छह विधानसभा के, लेकिन वो राजा देवेंद्र प्रताप सिंह है जो सरेली विधानसभा से, हरचंदपुर से राकेश लोधी प्रत्याशी है।
जी जी, तो तीसरे चरण में रायबरेली काफी अहम है और साथ ही राकेश टिकैत भी जब आज आ रहे हैं तो इससे किसानों पे कितना प्रभाव पड़ेगा और जो वोट बैंक के किसानों के उस पे क्या असर पड़ सकता है?
जी हाँ बिल्कुल, ये चौथे चरण का चुनाव जो है ये बहुत ही ज्यादा जो है महत्वपूर्ण होता जा रहा है, क्योंकि ये अवध बेल्ट की सीटें आती है और जिस हिसाब से राकेश टिकैत पहली बार रायबरेली जनपद आ रहे हैं, अब ये तो बाद में मालूम होगा कि ढाई बजे वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या संदेश देते हैं।
जी जी बिल्कुल। और कौन कौन से नेता अभी तक रायबरेली की धरती पे आ चुके हैं और जनता से संपर्क कर चुके हैं ओम शंकर?
जी हाँ, नेताओं का आगमन तो लगातार जारी है। अपर्णा यादव आ चुकी है, उसके बाद राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री आ चुके हैं, केशव प्रसाद मौर्य आ चुके हैं, कल जो है अनुप्रिया पटेल को आना है। तो कहीं ना कहीं जो है वो राजनीतिक दलों के नेताओं का जमावड़ा अब रायबरेली जनपद में लगना शुरू हो गया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर शुक्ला जुड़े थे रायबरेली से। तो आज कई दिग्गज नजर आएँगे, जहाँ अखिलेश और वहीं डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा नजर आएँगे आज रायबरेली में, तो वहीं राकेश टिकैत भी आज रायबरेली में मौजूद रहेंगे, किसानों के साथ बैठक करेंगे और साथ ही प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। रुक करते अगली खबर की तरफ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कल शाम कानपुर पहुँच चुके हैं। वहीं आज शाह आर्यनगर और सीसामऊ विधानसभा क्षेत्र में रोड शो करेंगे। ये दोनों सीटें ही भाजपा पिछले चुनाव में हार गई थी, जबकि आज शाह यूपी की उद्योग नगरी कानपुर की लेनिन पार्क, आनंद बाग, संगीन टॉकेज और चौराहा, डिप्टी पड़ाव चौराहा, मूलगंज से घंटाघर तक रोड शो करेंगे और प्रत्याशियों के लिए जनता से वोट की अपील करेंगे। आज कई विधानसभाओं में जनसंपर्क करते हुए नजर आएँगे अमित शाह। तो आज अमित शाह उद्योग नगरी कानपुर में मौजूद है और बीती शाम ही वो कानपुर पहुँच चुके हैं। उनका काफिला कानपुर पहुँच चुका है। आज कई कार्यक्रम निर्धारित है। बीजेपी के प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील करेंगे, खासतौर से उन दोनों सीटों पे भाजपा के लिए वोट की अपील करेंगे जहां पे 2017 के चुनाव में बीजेपी हार गई थी। तो उन सीटों पे ज्यादा फोकस कर रही है बीजेपी और बाकी की सीटों के लिए भी वोट की अपील करते हुए नजर आएँगे गृह मंत्री अमित शाह। तो काफी अहम दौरा माना जा रहा है। बीजेपी पूरी रणनीति के साथ काम करती है, अपने दिग्गजों को जमीनी स्तर पर उतारती है और इस बार भी यही देखने को मिल रहा है। खासतौर से उन सीटों पर फोकस करा जा रहा है जहां पे पिछले चुनाव में प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा था या फिर सीटें हाथ से निकल गई थी। तो इन तमाम चीजों को देखते हुए आज गृह मंत्री अमित शाह पूरी ताकत झोंकते हुए नजर आ रहे हैं। हर उस चरण के लिए अपने प्रचार प्रसार तेज कर रखा है जहां पे चुनाव है। तीसरे चौथे चरण के लिए प्रचार तेज हो चुका है और हर चरण के लिए पूरी तैयारी में जुटी हुई लग रही है, वो चाहे भाजपा हो या फिर सपा हो। लगातार ताबड़तोड़ जनसंपर्क अभियान किया जा रहा है, जनता के बीच जाके जनसंवाद किया जा रहा है और काफी अहम है, काफी अहम माना जा रहा है गृहमंत्री अमित शाह का ये कानपुर का दौरा। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए कानपुर से संवाददाता रिजवान जुड़ चुके हैं। रिजवान, अमित शाह आज कानपुर में मौजूद है, क्या कुछ कार्यक्रम है पूरे दिन भर में उनके?
मैम आज कानपुर में मैम आज कानपुर में तीसरे चरण का चुनाव बीस तारीख को है, जिसमें कानपुर में दो बड़े लीडर अमित शाह और अखिलेश जैसे सपा सुप्रीमो अखिलेश भी कानपुर में मौजूद हैं और बीजेपी से गृह मंत्री अमित शाह भी हैं, जिनका दो आर्यनगर और सीसामऊ में जनसंपर्क लगा हुआ है।
जी रिजवान, दोनों सीटों पर भाजपा ने पिछली बार हार गई थी और उसी पे इस बार फोकस देखने को मिल रहा है। खासतौर से इन्हीं दोनों सीट पर आज अमित शाह जनता से वोट की अपील करेंगे, किस तरह देखते हैं?
ये दो सीटें इनके लिए बहुत मायने रखती है। ये कहा जाता है कि ये सीट किसी टाइम पे बीजेपी की थी, मगर जब सपा लहर में ये सीट बीजेपी लहर में ये सीट सपा को हुई तो इस सीट पे और पिछली आर और सीसामऊ वाली सीट जिसपे पिछले कम से कम तीस सालों से वो रही, कम से कम तीस सालों से वो सपा के पास है, इसलिए उस पर भी इनकी ज्यादा नजर बताई जा रही है। इसलिए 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 अमित शाह जी इस सीटों पे ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है बीजेपी का।
जी, कौन कौन से प्रत्याशी बीजेपी और सपा की तरफ से उतारे गए इन दोनों सीटों पर रिजवान?
इस आर्यनगर विधानसभा से अमिताभ वाजपेयी जी उतारे गए हैं सपा प्रत्याशी, उधर से इरफान इरफान सीसामऊ विधानसभा से इरफान सोलंकी को उतारा है।
जी, और भाजपा की तरफ से कौन कौन से प्रत्याशी उतारे गए हैं?
भाजपा की तरफ से इनके सुरेश त्रिवेदी सुरेश त्रिवेदी उतारे गए हैं आपके आर्यनगर विधानसभा से, और दूसरे सीसामऊ विधानसभा से सलीम बिश्नोई जी उतारे गए हैं, जो कि महामंत्री रहे हैं महामंत्री रहे भाजपा, और दूसरा एमएलसी प्रेजेंट में एमएलसी को एमएलसी रहे।
जी। जी रिजवान, बाकी दलों की क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही हैं कानपुर में?
मैम बाकी दलों में कांग्रेस बहुत, बाकी दलों में कांग्रेस पीछे नजर आ रही, वही बाकी दल कांग्रेस की बस दो सीटें कांग्रेस में यहाँ पर हैं जो कि बहुत इस टाइम पर चल रही है चर्चा के विषय में।
जी।
एक आर्यनगर की सीट प्रमोद जायसवाल जी की सीट और दूसरी सीसामऊ से हाजी सोहेल की सीट। वहीं थोड़ी बहुत अगर वो भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं गोविंद नगर से गोविंद नगर सीट भी कहीं ना कहीं थोड़ी समझ में आने वाली बात होती है, मगर ऐसा नहीं कहा सकता सिर्फ इन दो सीटों पे लोगों का जोर ज्यादा है।
जी, ऐसे कौन कौन से मुद्दे हैं कानपुर में जिसको देखते हुए इस बार जनता वोट करेगी?
सबसे बड़ा मुद्दा है इस टाइम बेरोजगारी का।
जी।
बेरोजगारी को लेकर जनता, कानपुर की जनता में ज्यादा वो है कि बेरोजगारी है, फॉर्म भरते हैं, नाम नहीं आता, नौकरियां नहीं है, ये हो जाता है वो हो जाता है। मैम नौकरियों को लेकर जनता ज्यादा परेशान है। वहीं और कानपुर में जब सरकार में गड्ढा मुक्त किया गया था तो कानपुर आज तक गड्ढा मुक्त नहीं हुआ है। आपको हर रोड पे हर जगह गड्ढे हमेशा मिलते हैं और जनता ने तो ये भी शुरू कर दिया कि यहाँ गड्ढा मुक्त सरकार जब गड्ढा ना भर पाई तो और कौन सी सरकार यहाँ पर गड्ढा भरेगी।
जी, तो जिस तरह से सड़क बनाने का काम चुनाव के पहले जरूर देखने को मिलता है जनता को लुभाने के लिए, वोट पाने के लिए, तो क्या चुनावों से पहले भी सड़कें गड्ढा मुक्त नहीं हुई हैं?
मैम बात की जाए तो आर्यनगर विधानसभा की, आर्यनगर विधानसभा की, आर्यनगर विधानसभा मैम सड़क, गलियां दोनों अभी गड्ढा मुक्त नहीं किया। कहीं कहीं पर आपको अ, मैं दिखाऊंगा, कहीं कहीं पर आपको अ, गड्ढे मिलते रहेंगे और ऐसे ऐसे गड्ढे के आप के खुद खुद आप बाइक तक तो छोड़िए, पैदल जाने में आपको दिक्कत होगी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ कानपुर से संवाददाता रिजवान जुड़े थे। तो कानपुर दौरे पर आज गृह मंत्री अमित शाह रहेंगे, रोड शो करेंगे, जनता से वोट की अपील करेंगे। बीती शाम ही वो कानपुर पहुंच चुके हैं और कानपुर से जनता को संबोधित करेंगे। तो सपा सरकार पे जमकर हमलावर हो सकते हैं और कई मुद्दों को लेके सपा को घेर सकते हैं। खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।